हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो Haryana Ada के लिए हमने इम्पॉर्टेंट ब्रीफ में जो डिस्कस किया था regarding important facts of the Haryana, उनके बारे में आज की क्लास में हम टेकअप करते हैं। अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको ये handwrtten notes चाहिए तो आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो without wasting the time let's start the important video. अब बात की जाए हरियाणा की तो उसके जो इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं उनके निकनेम्स को भी हम एक बारी नज़र मारते हैं। City of handlooms, city of weavers और बैटल ऑफ पानीपत के नाम से किसको जाना जाता है? पानीपत। पानीपत के कंबल बहुत ज़्यादा फेमस हैं, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, गरम कंबल। कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र को बोला जाता है city of Mahabharat. Gurugram, millennium city of India, cyber city भी कह सकते हैं या मॉल सिटी के नाम से भी इसको जाना जाता है। गुरुग्राम को मिलेनियम सिटी क्यों कहा जाता है? क्योंकि हरियाणा में सबसे ज़्यादा पर कैपिटा इनकम, हरियाणा में सबसे ज़्यादा पर कैपिटा इनकम इस शहर के जो वासी हैं उनकी है। और हिंदुस्तान में अगर बात की जाए तो पर कैपिटा इनकम गुड़गांव की थर्ड रैंक पे आती है, हरियाणा में फर्स्ट है और at the India level third पे ये आती है। एग्रीकल्चर की बात करें हरियाणा तो एक यहाँ पर एक डायलॉग हमारा आता है कि देशों में देश हरियाणा, जहाँ दूध दही का खाना। तो यहाँ पर खेती, यहाँ के जो किसान हैं वो बहुत ही ज़्यादा रईस हैं as compare to other states. तो यहाँ पर sugar cane, oil seeds, rice, ground nuts, maize और वीट, इन प्रोडक्ट्स की, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की यहाँ पर खेती होती है। अब बात की जाए आसीगढ़ फोर्ट, आसीगढ़ फोर्ट जो है हांसी में स्थित है। ये कौन से लेक पर है? ये अमटी लेक के on the banks of Amti lake ये आपका सिचुएट करता है। अब बात की जाए फेमस लेक्स की तो Badkhal lake, Surajkund lake, blue bird lake. Badkhal lake कहाँ पर हुआ? ये फरीदाबाद में। सूरजकुंड, सूरजकुंड का मेला लगता है, आप इसको जो कि आपका क्राफ्ट्स का मेला है जो कि हर साल फरीदाबाद में लगता है। ब्लू बर्ड लेक की बात की जाए तो हिसार है, और इसके बारे में जब हमने हिसार डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस किया था तब इसके बारे में हमने अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ा भी था। अब आते हैं नेक्स्ट दमदमा लेक। दमदमा लेक आपका कहाँ पर स्थित है? गुरुग्राम में स्थित है। हथनी कुंड, हथनी कुंड जो है मीडिया न्यूज़ में काफ़ी आपको सुनने को इसके बारे में मिलेगा जब बारिश के सीज़न में हमारे केजरीवाल साहब जो है स्टेटमेंट देते हैं कि हरियाणा ने हथनी कुंड से पानी छोड़ दिया है। तो इस प्रकार से आप याद रखिएगा कि हथनी कुंड कितना इंपॉर्टेंट है फॉर हरियाणा एंड दिल्ली। कहाँ पर है? यमुना नदी के किनारे, यमुना डिस्ट्रिक्ट पर ये है। करना लेक, करना, करना से बना क्या? करनाल। तलियार लेक, तलियार लेक कहाँ पर है? रोहतक में है। ब्रह्म सरोवर कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र में है। और सन्निहित सरोवर आपका कहाँ पर है? ये भी कुरुक्षेत्र में आपका है। अब बात करें इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरीज की, तो भिंडावास बर्ड सेंचुरीज और खपरवास बर्ड सेंचुरी जो है आपकी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं नेक्स्ट डैम्स। इंपॉर्टेंट डैम्स जो है हरियाणा के, कौशल्या डैम। कौशल्या डैम कौन सी नदी पर है? यमुना नदी पर है। और कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? ये पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में है। ओटू बैराज, ओटू बैराज आपका किस रिवर पर है? घाघर रिवर पर है और सिरसा डिस्ट्रिक्ट में ये स्थित है। तेजावाला बैरेज, तेरा तेजावाला बैरेज आपका यमुना नगर में यमुना नदी के ऊपर स्थित है, याद रखिएगा। हथनीकुंड बैराज यमुना नदी पर आपका है, ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था आपको, और ये इसको दोबारा कितनी इंपॉर्टेंस है इसकी ये आप सोच सकते हैं। अब बात करते हैं अनंगपुर डैम, ये कहाँ पर स्थित है? ये हकरा रिवर पर स्थित है। और कहाँ पर है? बनाया गया है हकरा रिवर पर। और ये कहाँ पर है? ये फरीदाबाद में है। इंपॉर्टेंट रिवर्स की बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट रिवर जो आती है हरियाणा की वो है यमुना रिवर। ये कहाँ से शुरू होती है? ये कालिंदी पर्वत से शुरू होकर ये कहाँ पर मिल जाती है? त्रिवेणी संगम, जो कि आपका प्रयागराज में स्थित है। घाघर नदी, हकरा नदी, फिर उसके बाद जो इंपॉर्टेंट रिवर्स आते हैं उसमें Markande river, Kaushalya river, Tangri river, Chhatsang river, Saraswati river. Saraswati river को इनविजिबल रिवर के नाम से भी जाना जाता है, कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है, इस चीज को याद रखिएगा। Dangri river. Wild life sanctuaries की अगर मैं बात करूं तो Abu Beshar, Bir Shikhagarh wild life sanctuary, Bhindawas wild life sanctuary, Chilchila wild life sanctuary, Nahar wild life sanctuary, Khol ही Ratan wild life sanctuary, Kaleshwar wild life sanctuary. Kaleshwar को मोस्ट इंपॉर्टेंट, नाहर, चिलचिला, इनको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। खापरवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो है हमारा, वो आता है थर्मल पावर प्लांट। तो हरियाणा में थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर है? Deen Bandhu Chhotu Ram super thermal power station, और एक दूसरा है Indira Gandhi super thermal power project. इन नोट्स के लिए आपको क्या करना है, आपको telegram ग्रुप को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक आपको कहाँ पर मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां से फ्री पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं हाइड्रो पावर प्लांट्स, जो कि हाइड्रो पावर प्लांट की बात की जाए तो W Y C hydro power plant जो है आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशन कहाँ पर है? यमुनानगर में है। न्यूक्लियर पावर प्लांट की अगर बात की जाए तो गोरखपुर है। गोरखपुर से भैया आप जो है योगी जी के गोरखपुर में मत पहुंच जाइएगा, ये हरियाणा का गोरखपुर एटॉमिक पावर प्लांट है जो कि हरियाणा में है। डांस फॉर्म की बात की जाए तो डांस फॉर्म इंपॉर्टेंट्स हैं घूमर, सांग, धमाल, खोरिया। अब बात की जाए चारी डांस जो है, ऐसा कौन सा डांस है जो कि गुगा नोमी से आपका रिलेट करता है, तो वो है चारी डांस, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। फेमस एयरपोर्ट्स की अगर मैं बात करूं, हिसार एयरपोर्ट और करनाल एयरपोर्ट। वाटरफॉल्स की अगर मैं बात करूं तो टीकर ताल जो कि मोरनी हिल्स पर है और दोसी हिल हिल्स जो कि महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, इन दोनों को इंपॉर्टेंट स्टार मार्क कर लीजिएगा for the coming Haryana ADA exam. Famous stadiums की बात की जाए तो फेमस स्टेडियम है हरियाणा के भीम सिंह स्टेडियम जो कि आपका भिवानी में स्थित है, नेहरू स्टेडियम गुरुग्राम, नाहर सिंह स्टेडियम फरीदाबाद में, वार हीरोज मेमोरियल स्टेडियम ये गोल्फ क्लब है, ये कहाँ पर है? ये अंबाला में स्थित है। राजीव गांधी स्टेडियम रोहतक में स्थित है, द्रोणाचार्य स्टेडियम कुरुक्षेत्र, जहानबाग स्टेडियम आपका झज्जर में और महावीर स्टेडियम यहाँ पर लिख लीजिएगा, ये महावीर स्टेडियम है, ये आपका कहाँ पर है? ये हिसार में है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं। हरियाणा से एडीएस रिलेटेड जीके की अगर आपको ऐसी ही वीडियोस चाहिए तो आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको रेगुलर क्लासेस के साथ जुड़ना है तो आप हमें इस दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके क्वेरी ले सकते हैं। नंबर है 8377032873। डेली बेसिस पर आपकी क्लासेस होती है, लाइव लेक्चर्स होते हैं, handwrtten notes आपको दिए जाते हैं, पूरा का पूरा जीके आपका local plus current plus everything which is important for the ADA exam will be covered in this batch. पूरी फीस होगी जीके क्लास की आपकी दो हज़ार रुपये, जिसको आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, all the best. जब तक की नेक्स्ट वीडियो आए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू, पढ़ते रहें, साथ बनाए रखें। Thank you, all the best.